प्रिय विद्यार्थियों, वंदे मातरम। राजस्थान प्रशासनिक सेवा प्रारंभिक परीक्षा 2023 संपन्न हो चुकी है और अब बारी है राजस्थान प्रशासनिक सेवा मुख्य परीक्षा 2023 की तैयारी की। लगातार बहुत सारे विद्यार्थियों के प्रश्न आ रहे थे कि बैच का आरंभ कब होने जा रहा है, तो मैं आपको बता दूं कि बैच की शुरुआत हम लोग 5 अक्टूबर 2023 गुरुवार मां सरस्वती के दिन से करने जा रहे हैं। लेकिन जब भी किसी बैच की शुरुआत की जाती है तो विद्यार्थी के मन में ये जिज्ञासा रहती है कि परीक्षा की संभावित तिथि क्या है। तो आश्रम टीम के द्वारा परीक्षा की संभावित तिथि 18 फरवरी रविवार मानी जा रही है, यानी कि आपके पास अब लगभग 135 दिन तैयारी हेतु शेष हैं। तो बस जुट जाइए तैयारी में। अब एक प्रश्न और जो लगातार विद्यार्थी पूछते हैं कि सर कट ऑफ क्या रहेगी, तो मैं बता दूं कि मेरा आश्रम टीम का ये अनुमान है कि कट ऑफ 79 अंक से 85 अंक के मध्य रहेगी। अगर बात करें तो अप्रोक्सीमेट वही जो गत वर्ष थी, यानी कि चौरासी अंक, उससे दो अंक नीचे या एक आध अंक ऊपर रहने की संभावना प्रबल है। अब तैयारी किसको करनी चाहिए? तो तैयारी उसको करनी चाहिए जो सामान्य पुरुष वर्ग में आता है और उसके 75 से ऊपर अंक आ रहे हैं, तो उसे तैयारी करनी चाहिए। यहाँ कट ऑफ को लेकर तैयारी किसे करनी चाहिए, एक बात का विशेष ध्यान रहे कि मैं बात सिर्फ सामान्य पुरुष के संदर्भ में कर रहा हूँ, बाकी कैटेगरी वाइज अंक धीरे धीरे नीचे जाएंगे, ये बात आप बखूबी जानते हैं। अब बात आती है कि आश्रम में कौन प्रवेश ले। सामान्यतः विद्यार्थी कहता है कि मैं सब कुछ तैयार कर चुका हूं, मेरा कोर्स कंप्लीट है और मुझे तो सिर्फ टेस्ट सीरीज की ज़रूरत है। यहाँ पर मैं आपको एक बात स्पष्ट कर दूं कि हमारा लक्ष्य है ऐसे युवक और युवतियां व्यवस्था को देना अधिकारी के रूप में जो व्यवस्था में बदलाव ला सके, जिनके भीतर स्वामी विवेकानंद का आध्यात्म हो, जिनके भीतर भगत सिंह की तरह व्यवस्था को बदलने की इच्छा हो, जिनके भीतर बीना दास, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई, नोरा आर्य, मैडम भीकाजी कामा जैसा राष्ट्रवाद हो, जिनके अंदर दोस्ती और दिलेरी हो, पंडित राम प्रसाद बिस्मिल और खान साहब अशफाक उल्ला खान की तरह, जिसके हृदय में महात्मा गांधी के आदर्श विराजते हों, वो विद्यार्थी, वो बच्चा आमंत्रित है। 5 अक्टूबर 2023 गुरुवार को शाम सवा चार बजे सूरतगढ़ में ऑफलाइन बैच में।
एडमिशन लेने के लिए। तो चले आइए, अगर आप इन आदर्शों को, इन बातों को अपने जहन में लेकर चल रहे हैं। यहाँ एक बात का ध्यान रखिएगा कि कक्षा में लगातार मेरी उपस्थिति रहेगी। कौन बच्चा रेगुलर क्लास में आ रहा है इसे मैं स्वयं देखूंगा और बिल्कुल सख्ती के साथ देखूंगा। तो किसी भी ऐसे बच्चे को हम बैच में प्रवेश नहीं देंगे या उस बच्चे को प्रवेश नहीं लेना चाहिए जो सिर्फ एक शौक पूरा करने के मकसद से RAS मुख्य परीक्षा की तैयारी कर रहा है। तो ढेर सारी शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत, जय राजस्थान।